नमस्ते दोस्तों पल्कम टू आवाचरेर आज का लक्सिप ये डाइबेटिस का पकोड़ा है सबके लिए तो हम पकड़ा बनाते हैं लेकिन डाइबेटिस लोगों के दिए हाँ अज हम पकोड़ा बनाएंगी कड़ु ले लिए अब हल्दी एक चमच नमक एक चमच जीरे और मिर्ची के पाउडर हमने यहां पे जीरे और सुक्ही पाउडर लिए हैं हमने यहां पर बैसन एक कप लिए हैं एक ग्लस पानी यह रहा हमारा सब सामान बैसन में हम अब हल्दी पवडर, नम्मक, जीरे और मिर्ची का पाउडर मिक्स कर लेंगे अभी थोड़ा थोड़ा करके पाणी देंगे अच्छी तेरह से मिक्स कर लेंगे हमारा बैटर अभी रेडी है देखिया कितना थिक बना है देखिए consistency कितना अच्छा आया है अब कद्दू को mix कर लेते हैं अच्छी तरह से mix कर लेंगे देखिए हमने कद्दू को यहां पर अच्छी तरह से बेटर्ट में mix कर लिए अभी पकोड़ा के लिए ready है हमारा तेल गरम होगे अब कद्दू को डाल देखिए हैं देखिए कितने अच्छे तरह से बन गया ग्रीन कलर का कद्दू diabetes परेशन के लिए बहुत अच्छा है अब इसको प्लेट में निकल देखिए बन गया हमारा diabetes का पकोड़ा भाजी चलो प्लेटिंग कर लेते हैं आप अपने हिसाब से प्लेटिंग कर सकते हैं मैंने याम पर थोड़ा डिप्रेंट कर लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग डाइबिटिस के पकोड़े लाइक, सेयर और सब्सक्राइब